हेलो गाइस, LearnifyIQ के यूट्यूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है अविनाश प्रताप सिंह और हम इस सीरीज़ में environment पढ़ रहे हैं। हम अभी चैप्टर टेन कर रहे हैं अपना। हमने दो तीन लेक्चर इसके देखे थे, कई स्पीसीज़ का CONSERVATION अभी तक देख लिया था। अब हम इसको आगे पढ़ते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अब हम पढ़ने वाले हैं CONSERVATION ऑफ ELEPHANT। तो ELEPHANT जो है हमारी, इसकी वर्ल्ड में तीन स्पीसीज़ पाई जाती हैं। दो अफ्रीकन है और एक एशियन, राइट। तो अफ्रीकन एक बुश ELEPHANT है और एक फॉरेस्ट वाली है ना। एशियन सिर्फ यही है। एशियन में भी सब स्पीसीज कहीं पाई जाती है, जावन, सुमत्रन, तो वो हम बाद में देखेंगे। बट जो सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा एशियन पॉपुलेशन है ना एलिफेंट्स की, वो कहाँ मिलती है? इंडिया में हमको देखने को मिलती है। इसीलिए इनका CONSERVATION बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि इतनी बड़ी पॉपुलेशन एशियन एलिफेंट्स की हमारे इंडिया में एग्जिस्ट करती है। जहाँ पे हम अभी टाइगर्स का केस देख रहे थे कि उनको एक्सटिंक्शन का थ्रेट है, उनके नंबर्स गिर रहे हैं। हमने प्रोजेक्ट टाइगर शुरू किया था, फिर धीमे धीमे हम कोशिश कर रहे हैं कि नंबर उनके बढ़ा दें। बट, अ, जो हमारे एलिफेंट्स हैं उनके साथ एट्रीशन की प्रॉब्लम है। एट्रीशन की प्रॉब्लम से मतलब होता है कि ग्रेजुअली किसी स्पीसीज़ का नंबर गिरते जाना, है ना। ये क्यों हो सकता है? कई डिफरेंट रीजंस हो सकते हैं, जैसे उनकी जो हैबिटेट है उसका डिस्ट्रक्शन होना, हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन होना, इकोसिस्टम में प्रेशर आना। तो कई रीजंस के कारण ग्रेजुअली ओवर द जनरेशन जो एलिफेंट्स का नंबर है वो किसी एरिया में कम हो जाए, राइट। तो इनकी पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं होती ड्रास्टिकली, ना ही डिक्रीज़ होती है। क्यों? क्योंकि इनका जो गेस्टेशन पीरियड है, जो प्रेगनेंसी का पीरियड होता है फीमेल एलिफेंट्स का, बहुत लंबा होता है, ऑलमोस्ट सोलह से बाईस मंथ के अराउंड। तो इसीलिए बहुत रेयरली और बहुत स्लोली इनकी पॉपुलेशन बढ़ती है। फिर सबसे बड़ा थ्रेट कहाँ से आता है ELEPHANT को? पोचिंग से। जो इनकी टस्क होती है, जो इनका दांत होता है हाथी का, उसको लेने के लिए सबसे बड़ा थ्रेट आता है कि मार दिया जाता है हाथियों को, है ना। फिर उसके बाद जो बड़ा थ्रेट है वो क्या है? लैंड यूजेस का, कि जो हम जंगल का लैंड है उसको कोई किसी और का कारण में यूज़ कर ले, उसके कारण होगा क्या, उनका जो हैबिटेट है डिस्ट्रक्ट हो जाएगा, है ना। जहाँ पे वो रहते हैं, जहाँ पे वो घूमते हैं, जहाँ पे वो अपनी पॉपुलेशन बढ़ाते हैं। तो ये दो बड़े मेजर चैलेंजेस हैं ELEPHANT की पॉपुलेशन को सेव करने के लिए। तो जो हमारे अफ्रीकन ELEPHANT होते हैं ना, उनके यहाँ दोनों फीमेल और मेल में दोनों में टस्क मिलती है आपको देखने को। लेकिन इंडियन में, इंडियन जो एलिफेंट्स हैं उसके साथ ऐसा नहीं है। इंडियन, इंडिया में सिर्फ मेल जो होते हैं, मेल एशियन ELEPHANT के केस में, उनमें मेल के पास सिर्फ टस्क होती है आपकी। फिर अफ्रीकन जो एलिफेंट्स होते हैं उनकी जो प्रेगनेंसी है वो भी ऑलमोस्ट बाईस मंथ तक खिंच जाती है, तो बहुत ज़्यादा लंबी है अपने आप में। इसलिए पॉपुलेशन इनकी ड्रास्टिकली इंक्रीज़ होती ही नहीं है। सोचिए लगभग ऑलमोस्ट डेढ़ साल या उससे ज़्यादा का पीरियड है, फिर एक बच्चा पैदा होता है।
तो इसलिए पॉपुलेशन बहुत स्लोली और ग्रेजुअली इनकी बढ़ती भी है, अगर बढ़ती है तो। अब हम आगे चलते हैं। तो यहाँ डिफरेंस दिया है एशियन ELEPHANT और अफ्रीकन ELEPHANT में, तो एक एक करके ये देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ सिंगल लोब होता है of flesh on the tip of trunk. Lobe उसको बोलते हैं जिससे ये पकड़ते हैं, नहीं ऐसे ये आगे जो ऊपर स्किन होती है ऐसे उसको हाथ की तरह दबा के ऐसे। तो एशियन ELEPHANT के केस में एक होता है, तो ये अच्छे से यहाँ पकड़ नहीं पाता इसीलिए, क्योंकि ये नीचे वाला पार्ट इसका मसल मूव नहीं करता, तो ये यूजुअली खाना यहाँ फंसा लेगा ऐसे सूंड को अपनी मोड़ के, है ना। लेकिन जो हमारा अफ्रीकन ELEPHANT होता है उसके केस में ये दोनों, उसके ऊपर वाला मसल और नीचे वाला दोनों काम करता है। इसको हम फिंगर्स भी बोलते हैं ELEPHANT की। तो ये दोनों उससे पकड़ सकता है ईजिली, इसको मोड़ने की ज़रूरत नहीं है अपनी सूंड, है ना। तो ये इसी से खाना पकड़ सकता है। फिर और क्या डिफरेंस है, इसकी जो बैक होती है वो यूजुअली डिप होती है, वाइल जो हमारे यहाँ ELEPHANT पाए जाते हैं उनकी बैक सबसे टॉलेस्ट होती है ELEPHANT में ऑलमोस्ट। फिर हमारे यहाँ जो फोरहेड होता है, सिर होता है जो ELEPHANT का, उसमें बीच में एक निशान होता है, डंप होता है या पार्टीशन कह लीजिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं नीचे ये फोटो बना है, ये बीच में पार्टीशन है। लेकिन जो अफ्रीकन ELEPHANT होते हैं उनमें ऐसा नहीं होता, उनका ऑलमोस्ट एकदम सीधा है, कुछ दिख नहीं रहा है ऐसा बीच से कटा हुआ या वैसा कुछ। फिर ईयर हमारे यहाँ स्मॉलर होते हैं एशियन ELEPHANT के, और अफ्रीकन ELEPHANT के ईयर पूरा शोल्डर उसका कवर कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे एलिफेंट्स के फाइव और फोर टोर होते हैं आगे पीछे, इनके कम होते हैं, फोर से फाइव हो सकते हैं, थ्री होते हैं पीछे। तो यहाँ मेजर मेजर यही डिफरेंस थे। इसके बाद एक और जो खास इन्फॉर्मेशन है एलिफेंट्स के बारे में जानने की, कि ये मैट्रियार्कल ग्रुप में होते हैं या इनकी सोसाइटी मैट्रियार्कल होती है। मतलब जो फीमेल होगी यहाँ पे, आपने देखा होगा ग्रुप में झुंड में घूमते हैं ELEPHANT, तो जो फीमेल होती है सबसे ओल्डेस्ट होगी जो, वो लीड करती है पूरे ग्रुप को, है ना। वो ले जाएगी एक जगह से दूसरी जगह, पानी की तलाश में, खाने की तलाश में, अलग अलग रीज़न से ये घूमते रहते हैं बहुत लंबे लंबे एरियाज़ में। तो ये ग्रुप लीड कौन करता है, फीमेल्स लीड करती है, मैट्रियार्कल सोसाइटी होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं एशियन ELEPHANT की सब स्पीसीज़ कौन कौन सी है, इंडियन है, सुमत्रन है, श्रीलंकन है। वही जो स्पीसीज़ है जो अलग अलग, वो फॉरेस्ट और सवाना ELEPHANT, जो बुश ELEPHANT है ना। तो ये तो तीन सब तीन मेजर स्पीसीज़ है, Asian ELEPHANT, forest, African forest ELEPHANT और अफ्रीकन सवाना ELEPHANT, ये तीन स्पीसीज़ हैं। फिर एशियन में सब स्पीसीज़ भी आप निकाल सकते हैं ना। अब ये हेड हेड शेप देख सकते हैं, वही चीज़ जो मैंने बताई। फिर ईयर शेप स्मॉलर होता है, इसका बड़ा होता है। अब आगे चलते हैं हम। यहाँ आप कुछ और पॉइंट है, जैसे साइज़ और वेट देख सकते हैं। ये एशियन वाले यूजुअली छोटे होते हैं as compare to African elephants. तो एशियन तीन, थ्री पॉइंट फाइव मीटर से ऊपर नहीं जाएंगे, लेकिन जो हमारे ये अफ्रीकन होते हैं वो चार चार मीटर तक पहुंच जाते हैं। हमारे जो एशियन ELEPHANT होते हैं उसमें सिर्फ मेल के पास टस्क होती है, दांत जिसे हम बोलते हैं। फीम अफ्रीकन एलिफेंट्स के केस में दोनों के पास टस्क होती है, फीमेल और मेल के पास। फिर ये देखिए फिंगर्स, वही सूंड में आगे जो मसल होती है उसके बारे में बता रहा था। एशियन के पास सिर्फ एक होती है तो इसीलिए वो उठा नहीं पाते चीज़ें, और इनके पास दो होती है अफ्रीकन के पास, तो ये अपनी सूंड के आगे वाले पार्ट से ही सामान उठा लेते हैं कुछ भी। फिर लाइफ स्पैन कि, कितना है, एशियन वाले का फोर्टी एट ईयर्स तक अप टू होता है, वहीं जो अफ्रीकन एलिफेंट्स हैं वो सत्तर ईयर तक जी लेते हैं। फिर आई यू सी एन और सी एम एस में स्टेटस क्या है, तो एशियन एलिफेंट्स का है एंडेंजर्ड स्टेटस और अपेंडिक्स वन में आते हैं सी एम एस के ये। और वहीं जो अफ्रीकन ELEPHANT है वो क्रिटिकली एंडेंजर्ड है अपेंडिक्स टू में और एंडेंजर्ड है अपेंडिक्स टू में। तो ये सवाना और फॉरेस्ट का अलग अलग टाइप दिया हुआ है। फिर CITES के अपेंडिक्स वन में यूजुअली आते हैं और फिर कुछ अपेंडिक्स टू में भी आते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं पॉपुलेशन कितनी कितनी है, एशियन की चालीस से पचास हज़ार के ऑलमोस्ट है, और वहीं पे जो हमारे अफ्रीकन है वो चार लाख पंद्रह हज़ार के ऑलमोस्ट है उनकी पॉपुलेशन। फिर प्रेगनेंसी जिसे हम गेस्टेशन पीरियड बोलते हैं, तो ये अठारह से बाईस मंथ होती है और इनके केस में अफ्रीकन वालों के केस में बाईस मंथ के ऑलमोस्ट एवरेज में जाती है। फिर डिस्ट्रीब्यूशन आप देख सकते हैं कि एशियन ELEPHANT कहाँ कहाँ मिलेंगे आपको, तो सदर्न एशिया में मिलते हैं, नेपाल में, इंडिया में, फिर श्रीलंका में, फिर साउथ ईस्ट एशिया में भी देखने को मिलते हैं, Myanmar, Thailand, Malaysia, Laos, Cambodia में। फिर अफ्रीकन के केस में आप देख सकते हैं इनकी रेंज कहाँ कहाँ है, वेस्ट एंड सेंट्रल अफ्रीका, जो पूरा सवाना वाला एरिया है वहाँ से होते हुए ये जाते हैं। सबसे नॉर्दर्न एरिया कौन सा होता है अफ्रीकन ELEPHANT का, साहेल एरिया ऑफ माली, यहाँ तक जाके ये पानी ढूंढते हैं, फिर वापस ऐसे सर्कुलर माइग्रेट कर जाते हैं, है ना। अब हम आगे चलते हैं। तो अब ये UPSC ट्वेंटी ट्वेंटी का क्वेश्चन देख लीजिए। The leader of an elephant group is female, yes. The maximum gestation period can be twenty two months, yes. Elephants can normally go on calving till the age of forty years, suppose ये हमें नहीं आता। Among the states in India highest population of elephant is in Kerala, तो ये हमें नहीं आता। सपोज करिए इस केस में आपको वन एंड टू बस आता है, है ना, कि हमने वन एंड टू तो पढ़ा था, ये दोनों तो करेक्ट है। तो अब देखिए कौन से स्टेटमेंट में वन एंड टू एक साथ आ रहे हैं, तो यहाँ पे आप देखिए वन एंड टू वाली स्टेटमेंट सिर्फ एक ही है, है ना। तो इवन आप अगर इन दोनों को नहीं भी जानते थे तो इस केस में आप इस क्वेश्चन को करेक्ट करके ही आते, है ना, क्योंकि UPSC ने जानबूझ के ऐसा क्वेश्चन बनाया था। हालांकि यहाँ पे केरला में पॉपुलेशन हाईएस्ट नहीं है, it is Karnataka, who has the highest population of elephants in India. फिर ये जो दूसरी स्टेटमेंट है कि फोर्टी ईयर्स तक बन इनकी प्रेगनेंसी होती है, ये भी गलत है क्योंकि फोर्टी तक ऑन एवरेज इनकी फर्टिलिटी तो होती है, लेकिन उसके बाद भी ये बर्थ दे सकते हैं, ऐसा भी नहीं है कि टोटली बंद हो जा सकती है, है ना। क्योंकि यहाँ पे ओनली भी लग गया तो ये बहुत एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो जाता है अपने आप में, क्योंकि एकदम अगर फिक्स फिक्स्ड डेडलाइन होती फोर्टी ईयर्स की कि इसके बियॉन्ड होता ही नहीं है कोई केस, तो फिर ये स्टेटमेंट ट्रू हो जाती। लेकिन मान लीजिए ऐसे कई एक दो भी केस मिल गए जहाँ पे फोर्टी ईयर्स के बाद कोई एलिफेंट प्रेग्नेंट रही है या बच्चा पैदा हुआ है, तो उस केस में स्टेटमेंट अपने आप ही गलत हो जाता है, राइट। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन को किया जा सकता था। अब हम आगे चलते हैं। अब जो अफ्रीकन दो टाइप के एलिफेंट्स हैं उनको देख लेते हैं। तो पहली है अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट और दूसरी है अफ्रीकन सवाना या बुश एलिफेंट बोलते हैं जिसे हम। तो ये यूजुअली जो सवाना वाली होती है ना, ये लार्जेस्ट लिविंग टेरेस्ट्रियल एनिमल है हमारा। क्यों? क्योंकि सबसे हाईएस्ट हाइट और वेट इसी का होता है। इनका डिस्ट्रीब्यूशन भी देख सकते हैं। अफ्रीकन फॉरेस्ट एलिफेंट कहाँ मिलती है? Tropical forest of central and western Africa. तो ये पूरा एरिया ये देख सकते हैं आप, कुछ कुछ पैचेस यहाँ पे भी है। वहीं पे जो हमारी सवाना है, जो बुश एलिफेंट है, वो कहाँ देखने को मिलती है? उसका डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे पूरा ये देखिए फैला हुआ है। तो जो सवाना ग्रासलैंड है हमारे अफ्रीका के, जो सेमी एरिड रीजन्स हैं सब सहारन अफ्रीका के, वहाँ पे ये देखने को मिलती है। फिर जो इनकी टस्क होती है हमारे फॉरेस्ट एलिफेंट की, ये डाउनवर्ड पोजीशन में होती है, नीचे की तरफ पॉइंट करते हुए, और जो हमारी बुश एलिफेंट की होती है ये ऊपर की तरफ पॉइंट करती होती है। फिर आईयूसीएन स्टेटस क्या है? तो फॉरेस्ट एलिफेंट के लिए क्रिटिकली एंडेंजर्ड है और बुश एलिफेंट के लिए सिर्फ एंडेंजर्ड है। फिर सीएमएस में इनका स्टेटस क्या है? अपेंडिक्स टू में एडेड है। CITES में क्या है? अपेंडिक्स वन में एडेड है। कुछ इसमें जो स्पीसीज है वो अपेंडिक्स टू में भी एडेड है। अब हम आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे इकोलॉजिकल इंपॉर्टेंस ऑफ एलिफेंट्स की। तो प्रीलिम्स के पर्सपेक्टिव से उतना पॉइंट नहीं आएंगे यहाँ से, but still let us go through these ones. So elephant को 2010 में national heritage animal of India declare किया गया था। ELEPHANT एक की स्टोन स्पीसीज भी है। की स्टोन स्पीसीज का हमने डेफिनेशन पहले पढ़ा था कि ऐसी स्पीसीज होती है जो अपने आसपास के अदर स्पीसीज के सर्वाइवल को भी सुनिश्चित करती है। मतलब अगर इनकी पॉपुलेशन डिक्लाइन हो जाए तो मोस्ट लाइकली जो अगल बगल इनकी और पॉपुलेशन है अलग अलग स्पीसीज़ की, वो भी डिक्लाइन हो जाती है। फिर इनका नेचर कैसा होता है? नो नोमैडिक नेचर होता है। मतलब ये डेली भी माइग्रेट करती हैं और सीजनली भी माइग्रेट करती हैं अपनी लोकेशन से। तो इनका एरिया बहुत बड़ा हो जाता है इसीलिए इस केस में कि ये पूरे में ऐसे घूमते रहेंगे। तो क्योंकि ये इतने सारे एरिया में घूमते हैं, उसी कारण होता क्या है कि जो बाकी जानवर इस एरिया में रहते हैं उनके लिए भी जीना आसान हो जाता है। कैसे? क्योंकि जंगल घना नहीं हो पाता। ये जब बड़े बड़े ऐसे निकलते हैं झुंड में तो जंगल भी थोड़ी सी क्लियर हो जाता है, है ना। जो एक्स्ट्रा पेड़ उगाए थे वो भी टूट जाते हैं। तो ऐसे जो बाकी जो रास्ता बनता है वो बाकी जानवर भी यूज़ कर सकते हैं उसके बाद। तो यहाँ पे लैंडस्केप आर्किटेक्ट वही पॉइंट लिखा है कि फॉरेस्ट क्लियर करते जाते हैं ये, तो जिससे आउटग्रो जो होती है किसी स्पीसीज़ की वो कम हो जाती है, है ना। फिर सीड डिस्पर्सल में भी काम करते हैं ये, इन्होंने कुछ खाया और कहीं और जाके डेफिकेट किया तो सीड्स एक एरिया से दूसरी जगह पहुँच जाते हैं। इसका जो डंग होता है, ELEPHANT डंग जिसे बोलते हैं हम, तो ये भी एक न्यूट्रिशन की तरह काम करता है जो वहाँ पे प्लांट्स एनिमल होते हैं। फिर वाटर प्रोवाइडर्स भी होते हैं ये, क्योंकि सूखो सूखे के समय ये वाटर को डिग करके निकाल लेते हैं, है ना, खोद करके, जिसके कारण जो आसपास की स्पीसीज होंगी उसको भी फ़ायदा होता है। फिर ये जब चलते हैं तो मिट्टी में बड़े बड़े फुटप्रिंट भी पड़ते हैं, उसमें वाटर कलेक्ट होता है, तो जो छोटे छोटे स्पीसीज हैं उसी से पानी पी लेते हैं। फिर फूड चेन के लिए भी एक इंपॉर्टेंट है, हालांकि इतनी ज़्यादा एलिफेंट्स की डेथ नहीं होती, बट जो छोटे एलिफेंट्स होते हैं उनको ज़रूर टाइगर मारने की कोशिश करता है हमेशा, और अगर मार लेता है तो उस केस में बहुत सारा फूड भी मिल जाता है टाइगर्स को, है ना। तो फूड चेन में भी एक रोल है इनका अपने आप में। अब हम आगे चलते हैं, अब हम देख लेते हैं ELEPHANT कॉरिडोर्स के बारे में। तो ELEPHANT का corridors are linear narrow natural habitat linkage that allow elephants to move between secure habitat without being disturb by human, है ना। तो जैसे टाइगर कॉरिडोर के बारे में हमने देखा था, वैसे ही ये भी है ELEPHANT कॉरिडोर कि ऐसे छोटे छोटे पैचेस होते हैं। सपोज एक प्रोटेक्टेड एरिया है, दूसरा प्रोटेक्टेड एरिया है, और बीच में मान लीजिए रोड निकल गई है या फिर कुछ, तो यहाँ नीचे से ऐसे एक कॉरिडोर बनाया जा सकता है जिससे ELEPHANT को रोड वोड में नहीं आना पड़े, सीधे नीचे से निकल जाए वो, है ना। हो सकता है रोड को पुल से निकाल दें ऊपर से। तो इस तरीके के कॉरिडोर तो हम क्या बोलते हैं, ELEPHANT कॉरिडोर। तो एक स्टडी की गई थी कुछ साल पहले, wildlife trust of India और PROJECT ELEPHANT ने मिलकर की थी, जिसका स्टडी का नाम क्या था, द राइट ऑफ पैसेज। तो इन लोगों ने 101 ELEPHANT corridors across India identify किए थे, जिसमें से मोस्टली कहाँ थे, नॉर्थ ईस्ट इंडिया में, साउथ ईस्ट इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में। तो इन एलिफेंट्स कॉरिडोर का प्रोटेक्शन इसीलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत बार गवर्नमेंट भी आर्टिफिशियल कॉरिडोर बनाती है, बट बहुत जगह ऐसी जगह है जहाँ पे नेचुरली भी छोटे छोटे पैचेस अवेलेबल है कॉरिडोर्स के, है ना, कि जहाँ से अभी भी एलिफेंट्स यूज़ कर रहे हैं उसको निकलने के लिए। तो इसीलिए ऐसी स्टडीज़ आती है, इनका रेलेवेंस यही है कि ये गवर्नमेंट को यू नो प्रेशर करेगी कि इन कॉरिडोर्स को प्रोटेक्ट करिए, अदरवाइज एलिफेंट्स एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट नहीं कर पाएंगे। अब थ्रेट, एलिफेंट्स कॉरिडोर को थ्रेट कौन कौन से हैं मेजर? पहला है हैबिटेट लॉस का। हैबिटेट लॉस किससे हो सकता है? बहुत सारी एक्टिविटीज़ है, जैसे माइनिंग हो गई, टूरिज्म के कारण हो सकता है, कंस्ट्रक्शन ऑफ रोड के कारण हो सकता है, रेलवे, इलेक्ट्रिक फेंसिंग के कारण हो सकता है।
है ना। तो माइनिंग इसमें सबसे बड़ा थ्रेट है सेंट्रल और ईस्टर्न इंडिया में ELEPHANT कॉरिडोर का। दूसरी बात जो हमने अभी देखा था कि ELEPHANT जो हमारे होते हैं उनको बहुत एक्सटेंसिव ग्रेजिंग ग्राउंड चाहिए होता है, ये ऑलमोस्ट डेली बेसिस पे माइग्रेट करते रहते हैं। तो उस केस में अगर जो जिस एरिया में ये रह रहे हैं अगर वो बड़ा नहीं है जो इनको अकोमोडेट कर सके, उस केस में क्या होगा, ये प्रोटेक्टेड एरिया से बाहर निकलेंगे, है ना, वो किसी ह्यूमन बस्ती की तरफ जाएंगे, फिर ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट होगा, है ना, लॉस ऑफ लाइफ होगा या क्रॉप डिस्ट्रॉय करेंगे, तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इसीलिए इनके एरिया प्रोटेक्ट करना बहुत एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट हो जाता है। फिर मिटिगेशन कैसे हो सकता है, जैसे fusion of corridors with nearby protected areas, है ना। तो जैसे कॉरिडोर कोई है तो उसको आसपास के प्रोटेक्टेड एरिया से लिंक कर दिया जाए और पेड़ लगा के कि ELEPHANT उसको फॉलो करते हैं दूसरे प्रोटेक्टेड एरिया में चले जाएं। फिर prevention of further fragmentation of continuous forest habitat, तो प्रिवेंट इसको भी कर सकते हैं कि फ्रैगमेंटेशन और ना हो। फिर जो हमारे कॉरिडोर्स हैं उनको हम ESG का स्टेटस दे सकते हैं या फिर कंजर्वेशन रिजर्व का, ताकि उनको प्रोटेक्शन मिल सके। चौथा पॉइंट है कि लोगों को ही अवेयरनेस पहुंचाई जाए कि अगर वो ऐसे एरिया में रहते हैं जो ELEPHANT कॉरिडोर के अंदर आता है या फिर उनके रास्ते में आता है तो उससे मूव आउट कर जाए, है ना, अपने मन से और बाहर रहने लगे। फिर PROJECT ELEPHANT को हम देखते हैं, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। कब लॉन्च हुई थी? 1992 में। इसका ऑब्जेक्टिव क्या था? To conserve the ELEPHANT population in their natural habitat. तो और भी ऑब्जेक्टिव जैसे assisting states in having population of wild elephants, ensuring long term survival of identified viable population of elephants in their natural habitat, addressing human animal conflict, developing scientific and land management measures for conservation of elephant, protecting the elephant from poachers, preventing illegal ivory trade, other unnatural causes of death. तो ये सारे ऑब्जेक्टिव्स हैं इसके, राइट। आपके लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, किसने लॉन्च की, कब लॉन्च हुई, किस टाइप की स्कीम है, ये बड़े पॉइंट है जो आपको याद में रखना है। फिर और इनिशिएटिव कौन कौन सी हैं? पहली है इसमें HANTHI MERE SATHI, ये लॉन्च किसने की थी? Ministry of environment forest and climate change ने, MOEFCC। किसके साथ मिलकर की थी? Wildlife trust of India ने के साथ। ये लॉन्च कब हुई थी? ELEPHANT 8 मिनिस्ट्रियल मीटिंग में। तो ELEPHANT 8 कंट्रीज कौन सी हैं? India, Botswana, Republic of Congo, Indonesia, Kenya, Sri Lanka, Tanzania and Thailand. तो ये जो HANTHI MERE SATHI इनिशिएटिव है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि लोगों में अवेयरनेस फैलाना और एक फ्रेंडली रिलेशन डेवलप करना बिटवीन ELEPHANT एंड ह्यूमंस। फिर इसके बाद है PROJECT RE-HAB। बेसिकली एक ये इनोवेटिव मेथड है। इसमें बेसिकली करते क्या है कि जो हमारी प्रोटेक्टेड एरिया की फेंस होगी ना, फेंस कह लीजिए या बॉर्डर हो गया, उस, उसमें क्या लगा देते हैं, बी के बॉक्स लगा देते हैं मधुमक्खी के पूरे में ऐसे दूर दूर पे। तो उससे क्या होता है, ELEPHANT इसके बियॉन्ड आता नहीं है, क्योंकि ELEPHANT इरिटेट हो जाता है जो बीज होती हैं उनकी आवाज़ से, और वो डर जाता है कि बी काटेंगी उसको, है ना। तो ये काफ़ी सक्सेसफुल रहा है कर्नाटका के कोडागू डिस्ट्रिक्ट में। अब इसको और भी एरिया में इम्प्लीमेंट किया जाएगा, है ना। तो ये बेसिकली ऑब्जेक्टिव इसका क्या था कि जो ह्यूमन और ELEPHANT के कॉन्फ्लिक्ट होते हैं, पहले क्या करते थे लोग, ब-, जो छोटे-छोटे पटाखे फेंक के डराते थे ELEPHANT को, वो हेल्दी भी नहीं था और क्रूएल्टी भी थी उसमें कहीं ना कहीं। लेकिन ये वाला है जो नेचुरल है कि बीज यहाँ पे लगा दिया आपने तो वो ELEPHANT खुद ही नहीं आएगा, दूर ही चला जाएगा, है ना। अब हम आगे चलते हैं। फिर एशियन ELEPHANT अलायंस है, तो ये कोalition है पांच एनजीओ का, जिसमें कौन-कौन सी आती हैं, ELEPHANT Family, International Fund for Animal Welfare, IUCN, Wildlife Trust of India और वर्ल्ड ट्रस्ट लैंड ट्रस्ट। इन सब ये सारे मिल के साथ में आए थे ताकि जो 101 आइडेंटिफाइड, अ, कॉरिडोर्स थे उनमें से एटलीस्ट 96 को तो ये बचा ही सके। अब यहाँ पे एक बात आपको याद रखने की है कि जो, ये जो एन जी ओज़ के नाम एक बार आपको ध्यान में रखने हैं कि जो wildlife trust of India है ये एक एन जी ओ है, वर्ल्ड लैंड ट्रस्ट है ये भी एन जी ओ है, आई यू सी एन भी एन जी ओ है, है ना। तो इस तरीके से ध्यान याद रखना कि कोई गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, कोई कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, ये सारी चीज़ें, क्योंकि प्रीलिम्स में ऐसे क्वेश्चन उठा के दे देता है कि wildlife trust of India is a constitutional body या फिर statutory body under ministry of this this this, ऐसे करके। तो आपको याद रखना है कि एन जी ओज़ हैं, नाम भले कितने भी सोफिस्टिकेटेड हों। अब हम आगे चलते हैं। फिर है IUCN Asian ELEPHANT Specialist Group। तो ये वॉलंटरी स्पेशलिस्ट ग्रुप का ऑर्गेनाइजेशन है जहाँ पे वो लोग स्टडी करते हैं, मॉनिटरिंग करते हैं, मैनेजमेंट करते हैं और बात करते हैं conservation of ELEPHANT, Asian elephants की। तो वॉलंटरी नेचर पे सारे कर रहे हैं ना, अपने अपने मन से आके कर रहे हैं, कोई पैसा किसी को नहीं मिल रहा है इसमें। फिर ये लोग पब्लिश क्या करते हैं, गजा पब्लिश करते हैं, है ना, एक रिपोर्ट जो बाई एनुअल जर्नल है, तो हर दो साल में एक बार इसको पब्लिश किया जाता है। सो बेसिकली जो ये ग्रुप है ये साइंटिफिकली ग्राउंडेड एविडेंस देता है डिस्ट्रीब्यूशन के, अबंडेंस के, डेमोग्राफिक स्टेटस के जो एशियन ELEPHANT के हैं इन तेरह च-, जो रेंज कंट्रीज़ है एशियन ELEPHANT की, वहाँ पे कौन कौन सी हैं thirteen range countries, Bangladesh, Bhutan, Cambodia, China हो गया, इंडिया है, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Nepal है, श्रीलंका है, थाईलैंड, वियतनाम। तो ये आप डिस्ट्रीब्यूशन देख सकते हैं कि हिस्टोरिकली जो एशियन ELEPHANT थे ना कहाँ कहाँ मिलते थे, पूरा ऊपर तक मिलते थे यहाँ पे इस पैच पे, इंडिया में भी ऑलमोस्ट सब जगह मिलते थे, चाइना में भी आप देख सकते हैं ईस्टर्न चाइना पूरा, है ना। तो अब लेकिन इनका पैचेस डिस्ट्रीब्यूट हो गए, बस छोटे छोटे ऐसे पैचेस में रह गया है।
which is very alarming. अब हम आगे चलते हैं, हम देखेंगे conservation of great one horn rhino. तो राइनो का CONSERVATION देखते हैं। तो राइनो को बेसिकली मारा क्यों जाता है? बेसिकली उसकी सींग के लिए, जो हॉर्न होते हैं राइनो के ऊपर, उसके लिए मारा जाता है, क्योंकि उस सींग में क्या मिलता है? केराटिन। ये केराटिन किस में यूज़ होता है? नेल्स और जो ट्रेडिशनल मेडिसिन है साउथ ईस्ट एशिया में, इन सब में। तो यूजुअली जित-, जितनी भी ये हंटिंग होती है, बहुत बार इनमें अफवाहें फैली होती हैं कि जो राइनो के सींग है ये बहुत ज़्यादा असर करती है दवाई में या वैसे, इसीलिए इनको मार के, इसीलिए इनका ब्लैक मार्केट इतना ज़्यादा चलता है। हालांकि कोई साइंटिफिक बेसिस नहीं होता इन बात पे, बट जो साउथ ईस्ट एशिया है हमारा, चाइना और ये सारा रीजन, यहाँ पे बहुत ज़्यादा सुपरस्टिशन है एनिमल्स के पार्ट्स को लेके, तो इसीलिए इनकी डिमांड यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। अब राइनो की स्पीसीज़ देख लेते हैं वर्ल्ड में कहाँ कहाँ है। तो वाइट राइनो और ब्लैक राइनो कहाँ मिलता है? अफ्रीका में। ब्लैक राइनो वाइट राइनो से छोटा होता है। फिर जावन राइनो कौन सा है? जावा वियतनाम में मिलता है। कुछ ही इसमें से बच रहे, बच के रखी है, अब ज़्यादा स्पीसीज इनकी नहीं बची पॉपुलेशन। फिर सुमत्रन राइनो कहाँ मिलेगा? जो आइसलैंड है सुमत्रा का, इंडोनेशिया में, वहाँ मिलता है मेनली। और ये स्मॉलेस्ट स्पीसीज ऑफ राइनो है। अब इसमें इनकी पॉपुलेशन कितनी कम बच गई है? 30 से 80 के ऑलमोस्ट ही बस बची है, उससे ज़्यादा ये नंबर पे नहीं है। फिर इसके बाद कौन सी है? ग्रेट वन हॉर्न राइनो। तो इंडिया में सिर्फ यही वाला राइनो मिलता है। ये लार्जेस्ट जो राइनो की स्पीसीज़ है वो है। तो अभी पूरे वर्ल्ड में 24,500 के अराउंड राइनो की पॉपुलेशन है। इसमें से मेजॉरिटी जैसे 2/3 है वो वाइट राइनो है, जो अफ्रीका में मिलते हैं ना। अब जो हमारे अफ्रीकन और सुमत्रन राइनोसरस हैं उनके दो सींग होती हैं, और जो हमारे इंडियन और जावन हैं उनके सिंगल सींग, सींग होती है। और हमारे यहाँ जो राइनो है उनकी सींग बोथ फीमेल्स और मेल्स में पाई जाती है। तो हम आगे चलते हैं। अब हम Indian great one horn rhinoceros को देख लेते हैं। इसका हैबिटेट कहाँ है? Tropical and sub tropical savanna shrubland. तो डिस्ट्रीब्यूशन क्या है? पहले डिस्ट्रीब्यूशन इसका क्या था? Northern parts of Indian subcontinent, मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक सब जगह पाए जाते थे ये। लेकिन अब ये सिर्फ तराई ग्रासलैंड जो है इंडिया, भूटान, नेपाल का, वहाँ मिलता है। तो अब ये जो नेपाल का जो नीचे वाला एरिया है ना, ये नेपाल हो गया, ये सिक्किम और यहाँ पे भूटान है ना। तो ये पूरा जो नीचे वाला एरिया है इसको हम तराई रीजन कहते हैं। इंडिया में भी आता है ये, है ना, यूपी, बिहार, आसाम, ये पूरा एरिया, तो इसको हम बोलते हैं तराई ग्रासलैंड। और यहीं पे हम मेनली पॉपुलेशन इसकी बची है। कहाँ कहाँ पे देखने को मिलती है? Kaziranga national park, Manas national park and Pobitora wildlife sanctuary. तो थ्रेट्स क्या है? वही poach for its horn, habitat loss भी थ्रेट है एक, और हैबिटेट फ्रेगमेंटेशन भी एक थ्रेट है। फिर IUCN रेड लिस्ट में स्टेटस देख सकते हैं, वल्नरेबल है, CITES में अपेंडिक्स 1 है और WILDLIFE PROTECTION 1 में शेड्यूल 1 है।
अब हम आगे चलते हैं। तो अब यहाँ पे consider the following statement, Asiatic lion naturally found in India only. तो ये हमने पढ़ा था, यस, सिर्फ इंडिया के अलावा और कहीं नहीं मिलता एशियाटिक लायन, वो भी गुजरात के गिर नेशनल पार्क में मिलते हैं ये। Double humped camel is naturally found in India only, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है, है ना। फिर one horn rhinoceros is naturally found in India only, तो ये भी रॉन्ग है, है ना। अभी हमने नेपाल का तराई रीजन देखा तो नेपाल में भी मिलते हैं, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, वन ओनली। अब हम आगे चलते हैं। तो कंजर्वेशन मेजर कौन कौन से लिए गए हैं वो देख लेते हैं। 2005 में असम जो है, जहाँ पे मेजॉरिटी इंडिया के राइनो पाए जाते हैं, उसने अडॉप्ट किया था इंडियन RHINO VISION 2020, किसके साथ मिलके, वर्ल्ड वाइड फंड और इंडियन राइनो फाउंडेशन के साथ। फिर New Delhi declaration on Asian rhino 2019 भी अनाउंस हुआ था for conservation and protection of sub species of 5 rhino range nation. तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया था project to create DNA profiles of all rhino. फिर national rhino conservation strategy was launch in 2019 to conserve Indian rhino. ये सारे स्टेप्स लिए गए थे। तो अब इंडियन RHINO VISION क्या था ये 2020 वाला जो 2005 में लॉन्च हुआ था, इसको देख लेते हैं। तो यूजुअली 2005 तक ना जितने मेजॉरिटी ऑफ हमारे राइनोस थे वो कहाँ, कौन से सिंगल प्रोटेक्टेड एरिया जैसे काजीरंगा है, यहाँ पे ही कॉन्सेंट्रेटेड थे, है ना, इसके बियॉन्ड मिलते नहीं थे। इसीलिए 2005 में जो कंजर्वेशनिस्ट है सब जगह के मिल के आए साथ में, और government of Assam, Bodoland territorial council, इन लोगों ने विजन दिया कि जो हमारी पॉपुलेशन है वन हॉर्न राइनोसरस की, जो हम 2020 तक 3000 तक कर लेंगे और इसको स्प्रेड कर देंगे सात जो प्रोटेक्टेड एरियाज़ हैं आसाम के वहाँ पे, काजीरंगा बस में नहीं रहेगा ये। मेजॉरिटी इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि ट्रांसलोकेशन करेंगे, है ना, एक एरिया से दूसरे एरिया। फिर इसके लिए पोटेंशियल राइनो हैबिटेट्स भी ढूंढे गए, है ना, ये नाम लिखे हुए हैं सारे, आप देख सकते हैं। फिर इंडियन RHINO VISION 2020 ख़त्म कैसे हुआ था, लास्ट क्लास में आसाम मानस नेशनल पार्क में 2 राइनो छोड़े गए थे, कहाँ से, पोबितरा WILDLIFE SANCTUARY में। तो इस फेज़ में बेसिकली कई जगह से राइनो को उठा के अलग-अलग पार्क में डाला गया है ताकि पॉपुलेशन इनकी बची रहे और डाइवर्सिफाइड रहे। फिर इंडियन RHINO VISION के रिजल्ट्स क्या रहे, तो बेसिकली जो इसका टारगेट था 3000 राइनो का, इसने ये अचीव कर लिया। फिर जो मानस नेशनल पार्क था उसको भी वर्ल्ड हेरिटेज साइट का स्टेटस मिल गया, क्योंकि वहाँ पे भी डिसेंट राइनो पॉपुलेशन आ गई। बट जो प्लान था कि और भी एरिया में जैसे Kaziranga, Orang national park, Pobitora wildlife sanctuary, यहाँ पे भी अच्छी खासी पॉपुलेशन फैला देंगे राइनोसरस की, वो पॉसिबल नहीं हो पाई। क्यों पॉसिबल नहीं हो पाई? क्योंकि जो बाकी जो सेंचुरीज थी यहाँ पे इतनी ज़्यादा प्रोटेक्शन अभी भी नहीं था, वहाँ पे पोचिंग हो सकती थी और भी चीज़ें हो सकती थी, इसलिए इनका ट्रांसलोकेशन किया ही नहीं गया, है ना।
तो खैर ये सारा इंपॉर्टेंट नहीं है अभी। आ, अभी आपको याद रखना है कि ऐसा कुछ हुआ था in the past, Indian rhino vision 2020। अब तो क्योंकि वी आर 2024 में है हम, तो इतना मैटर नहीं करता ये। वे फॉरवर्ड क्या है? वे फॉरवर्ड वही हो सकता है कि आप जितने नए एरिया हैं आसाम में उनको भी आइडेंटिफाई किया जाए, प्रोटेक्शन वहाँ बढ़ाई जाए और वहाँ पे भी ट्रांसलोकेशन किया जाए ताकि और एरिया में राइनो की पॉपुलेशन सर्वाइव करे या डाइवर्सिफाई हो सके। तो यहाँ पर राइनो की स्पीसीज अलग अलग देख सकते हैं आप। जावन राइनो है, सुमत्रन राइनो है, ग्रेटर वन हॉर्न राइनो है, इंडिया नेपाल भूटान में मिलता है, ब्लैक राइनो है और फिर वाइट राइनो है। तो अब यहाँ पे देख सकते हैं पॉपुलेशन किसकी घट रही है किसकी बढ़ रही है। तो जो वाइट राइनो है सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन इसी की है, लेकिन ये डिक्रीज़ हो रही है। ब्लैक राइनो की इंक्रीज़ हो रही है, 5000 के पास पॉपुलेशन है। जो इंडियन राइनो है इसकी भी इंक्रीज़ हो रही है और सुमत्रन राइनो की डिक्रीज़ हो रही है और जावन राइनो की स्टेबल है। तो ये अलग अलग राइनो है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you for watching the video और लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो नए वीडियोस आए उसके नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिल जाए। Thank you.